Hello students, political GEOGRAPHY के जिस टॉपिक पर आज हम चर्चा करेंगे वो है बाउंड्रीज़, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ। अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं का अर्थ, उनकी परिभाषाएँ और उनकी विशेषताओं पर आज इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं हम कि बाउंड्री का अर्थ क्या होता है। बाउंड्री जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ भी कहते हैं, अंग्रेजी के शब्द बाउंड से बना है, जिसका अर्थ है बांधना अथवा सीमित करना, अर्थात जो एक राजनीतिक इकाई को सीमाबद्ध करती है। यह एक आधुनिक तथ्य है जो एक राज्य की सार्वभौमिकता अथवा राज्य के अधिकार क्षेत्र को स्पष्ट करती है। सीमा रेखाएँ एक राज्य की प्रभुसत्ता को उसके पड़ोसी राज्य से पृथक करती है तथा मानचित्र पर एक रेखा के रूप में चिन्हित की जाती है। अर्थात रेखात्मक रूप में सीमाएँ दो राज्यों के पृथक पृथक अस्तित्व को स्पष्ट करती हैं। सीमा रेखा के अंदर ही राज्य अपनी विचारधारा तथा अभिकेंद्रीय शक्तियों में संतुलन स्थापित करके एक प्रभुसत्ता संपन्न कार्यात्मक इकाई के रूप में विकसित होता है। एक तरह से ये सीमाएँ राज्यों की संस्कृति, समाज और संगठन को भी पृथक करती हैं। वास्तव में ये धरातल पर मात्र रेखीय रूप में न रहकर एक ऊर्ध्वतल के समान है, जो धरातल के संगतीय आकाश और सार्वभौमिकीय तल को भी दोनों राज्यों के मध्य अलग कर देती है। वर्तमान समय में विश्व के सभी राज्य स्वतंत्र हैं तथा पारस्परिक समझौतों के माध्यम से विभिन्न राज्यों के मध्य सीमाएँ निर्धारित की गई हैं। लाक्षणिक दृष्टि से यह रैखिक, मानवकृत या कृत्रिम होती हैं, जिसे राज्यों की प्रभुसत्ता सीमाओं के पृथकीकरण के साथ साथ मिलन की सापेक्ष रेखा भी कहा जा सकता है। आधुनिक राज्यों की सीमाओं की प्रकृति कानूनी और राजनीतिक होती है। आधुनिक राज्यों की विचारधारा के अनुसार ऐसी सीमा पर्यंत ही किसी भी प्रभुसत्ता संपन्न राज्य के अधिकार या दायित्व क्रियाशील होते हैं, इसके बाहर नहीं। सीमा रेखा पर पड़ोसी राज्य भौतिक रूप से राज्य से मेल संपर्क स्थापित करता है, परंतु आपसी समझौते के अभाव में यह संपर्क अथवा संपूर्ण रूप से अनुपस्थित भी हो सकता है। परिवर्तनशील विश्व, विकास व वृद्धिशील जनसंख्या के साथ अंतर्राज्यीय सीमा रेखाओं का निर्धारण तथा अंकन आधुनिक और अधिक शुद्धता से होने लगा है। अब अगर परिभाषाओं की बात करें हम बाउंड्रीज़ की, तो कई भूगोलवेत्ताओं ने अपने अपने शब्दों में इसे परिभाषित किया है, जिनमें सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोफेसर पाउंड्स के शब्दों में सीमा रेखाएँ जो हैं सीमाएँ राज्य की सार्वभौमिकता को पड़ोसी राज्य से अलग करती हैं। मूडी ने सीमा रेखाओं को कुछ इन शब्दों में परिभाषित किया है। उनके अनुसार सीमा उस क्षेत्र को निर्धारित करती है जिसमें राज्य का आंतरिक संगठन विकसित होता है तथा जिसके सहारे अन्य राज्यों के संगठनों का विकास होता है। प्रोफेसर कार्लसन के अनुसार एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वह रेखा है जो उस क्षेत्र की बाहरी सीमा निर्धारित करती है जिसमें राज्य का शासन होता है। एक और राजनीतिक भूगोलवेत्ता एंसेल हुए, जिन्होंने राजनीति भूगोल में सीमा रेखाओं को कुछ इस तरीके से परिभाषित किया। उनके अनुसार सीमाएँ राजनीतिक समभार रेखाओं के समान हैं, जहाँ दो दबावों के मध्य संतुलन स्थापित होता है। स्पाइकमैन के अनुसार सीमा रेखाएँ वे रेखाएँ हैं जहाँ राज्य दबाव शक्तियों, जहाँ जहाँ राज्य की दबाव शक्तियाँ प्राय तटस्थ या निष्क्रिय रहती हैं। तो इस प्रकार विभिन्न भूगोलवेत्ताओं ने अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को परिभाषित किया है। इन परिभाषाओं और बाउंड्रीज का अर्थ समझने के बाद हम बात करते हैं सीमाओं की विशेषताओं की। तो सीमाओं की जो विशेषताएँ हैं वो कुछ इस प्रकार है। अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ जो हैं कृत्रिम होती हैं, साथ ही दो राज्यों के मध्य धरातल पर इनका अंकन प्राय भौतिक बाधाओं के सहारे किया गया है। सीमाएँ रैखिक न होकर दो राज्यों के मध्य ऊर्ध्वाधर तल हैं जो दोनों राज्यों के मध्य अंतरिक्ष, धरातल तथा अधोभौमिक क्षेत्र को विभाजित करती है। दो राज्यों के मध्य जो विभिन्न विशेषताओं के संदर्भ में तटस्थ क्षेत्र होता है उसी में से होकर ये सीमाएँ खींची जाती हैं। राज्यों की प्रभुसत्ता में परिवर्तन के साथ सीमाएँ भी परिवर्तनशील होती हैं। सीमाएँ दो राज्यों के मध्य बाधा स्वरूप है। आवागमन, वैचारिक प्रवाह आदि में ये बाधा बनती है। सीमाएँ दो प्रभुसत्ता संपन्न राज्यों के बीच आर्थिक एवं धरातलीय बाधा स्वरूप होती हैं। इस प्रकार ये हैं सीमाओं की विशेषताएँ। नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर में हम आ, सीमाओं का वर्गीकरण पर डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।